धर्म सिंग देवली, धर्मेंद्र एक भारती अभिनेता, निर्माता और राजनीतिक के हैं अपने काम के लिए जो सबसे अच्छा जाना जाते हैं हिंदी फिल्मों में उन्हें भारती सिनेमा के हीमेन के रूप में भी जाना जाता है वे विश्व सिनेमा के उन गिने चुने अभिनेताओं में शामिल हैं जिनके पास मुखे अभिनेता के रूप में सो से अधिक सूपर हिट फिल्में हैं सत्तर के मद्धे के दशक में उन्हें दुनिया के सेश दस सबसे सुन्दर पुरुशों में चुना गया था 1997 में उन्हें हिंदी सिनेमा में उनके योगदान के लिए फिल्म फेर लाइफटाइम अचीवमेंट पुरुशकार मिला उनकी सबसे उलेखनी भूमी काओं में से एक 1975 की फिल्म शोले में थी वे भारत की पंद्रवी लोग सभा के सदस्य थे भारती जनता पार्टी से राजिस्थान में बीकनेर निर्वाचन छेतर का प्रतिने धित्व करते थे 2012 में उन्हें भारत सरकार द्वारा भारत के तीसरे सर्वोच नागरिक सम्मान पद्म भूशन से सम्मानित किया गया था धरमेद्र का जनम नसराली के एक गाउन लुदियाना जिले पंजाब के एक केवल किशन सिंग देवल और सत्वंत कोर के लिए यहां आठ दिसंबर 1935 को पंजाबी चाठ हिंदू आर्रे समाज परिवार में हुआ उनका पुस्तेनी गाउं डगोन पकोवाल तहसिल रायकोट लुदियाना के पास है उन्होंने गाउं में अपना प्रारंबिक जीवन बिताया सानेवाल और में अध्धन किया सरकारी सीनिया सेकेंडरी स्कूल में लाल्टोन कालान लुदियाना जहां उनके पिता गाउं के स्कूल के प्रधान अध्यापक थे उन्होंने 1952 में रामगडिया कॉलेज फगवाड़ा में इंटर्मिडियेट की पढ़ाई की धर्मेंद फिल्म फेर पत्रिका के राष्टी इस तरपर आयोजित नए प्रतिभा पुरुसकार के विजेता थे और पुरुसकार विजेता होने के नाते वादा की गई फिल्म में काम करने के लिए पंजाब से मुंबई गए लेकिन फिल्म कभी नहीं बनी बाद में उन्होंने 1960 में अरजुन हिंगो रानी की दिल भी तेरा हम भी तेरा के साथ अपनी शुरुवात की 1961 में फिल्म बॉइफ्रेंड में उनकी सहायक भूमिका थी और 1960 के बीच कई फिल्मों में उन्हें रॉमैंटिक रूची के रूप में लिया गया उन्होंने नूतन के साथ सूरत और सीरत 1962, बंदिनी 1963, दिल ने फिर यात किया 1966 और दुलहन एक रात की 1966 माला सिनहा के साथ अनपढ़ 1962, पूजा के फूल 1964, बहारे फिर भी आएंगी 1966 और आखे 1968, आकाश्दीब 1965, नंदा के साथ शादी 1962, और आई मिलन की बेला 1964 1964 में सायरा बानव के साथ धरमेंद्म ने मीना कुमारी के साथ एक सफल जोड़ी बनाई और साथ फिल्मों में स्क्रिन साजा की, जिन में मैं भी लड़की हूँ 1964, काजल 1965, पूर्णिमा 1965, फूल और पत्तर 1966, मजली दीदी 1967, चंदन का पालना शामिल है 1967 और बहारों की मनजल 1968, फूल और पत्तर 1966 में उनकी एकलनायक की भूमी का थी, जो उनकी पहली एक्शन फिल्म थी लंबे समय से कयास लगाय जा रहे हैं कि मीना कुमारी और धरमेंद्र के बीच, 1960 के दशक में अंतरगत संबन थे मीना कुमारी ने उस समय के एरिल डिस्टिट्स में खुद को स्थापित करने में उनकी मदद की फूल और पत्थर 1966 की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म बन गई और धरमेंद्र को पहली बार सर्फशेष्ट अभीनेता के फिल्म फेर पुरुसकार के लिए नामांकित किया गया अनुपमा में उनके अभीने को समिख्षकों द्वारा सराहा गया फिल्म में उनके परदर्शन के लिए उन्हें राष्ट्री फिल्म पुरुसकारों में एक समारिका दी गई उन्होंने आई मिलन की बेला आया सावन जूम के मेरे हमदम मेरे दोस्त इश्क पर जोर नहीं प्यार ही प्यार और जीवन मिर्त्यू जैसी फिल्मों में रोमेंटिक भूमिकाएं की उन्होंने शिकार, ब्लैक मैल, कब क्यों और कहां और कीमत जैसी सस्पेंस थिलर फिल्में की धरमेंद्र को एक प्राप फिल्म फेर्ज सर्फ्टेस्ट अभिनेता का 1971 की हिट फिल्म में एक्शन हीरो की भूमिका के लिए ना मांगकर मेरा गाउं मेरा देश रोमेंटिक और एक्शन हीरो की भूमिका निभाने के बाद उन्हें 1975 तक एक पहुमुकी अभिनेता कहा जाने लगा उनकी सबसे सफल जोड़ी हैमा मालिनी के साथ थी जो आगे चलकर उनकी पतनी बनी इस जोड़ी ने राजजानी, सीता और गीता, शराफत, नया जमाना, पत्थर और पायल, तुम हसीन में जवान, जुगनू, दोस्त, चरस, मा, चाचा भतीजा, आजाद और शोले सहित कई फिल्मों में एक साथ काम किया उनके सबसे उलेकनी अभीने परदर्शिनों में हरीकेश मुखर जी के साथ सत्यकाम और शोले शामिल हैं जिसे इंडिया टाइम्स द्वारा सभी समय की शीष 25 बोलीवुड फिल्मों को अवश्य देखना चाहिए मैंसे एक के रूप में सूची बंद किया गया है वाशिक फिल्मफेर पुरुसकारों के न्यायधीशों ने शोले को सरशेष्ट फिल्म के फिल्मफेर के विशेश सम्मान से सम्मानित किया धर्मेंद 1976 और 1984 के बीच एक्शन फिल्मों की संख्या में स्टार करने के लिए चल दिये उन्होंने धर्मवीर, चरस, आजाद, कातिलों के कातिल, गजब, राजपूत, भागवत, जानी दोस्त, धर्म में और कानून, मुख्य इंतिकाम डूंगा, जीने नहीं दूंगा, हकूमत और राचतिलग राजश खन्ना के साथ उन्होंने टिंकू, राजपूत, और धर्म और कानून में अभिने किया, जो सबी हिट रही, हाला कि उनकी आखरी फिल्म एक साथ कैमियों में देख आई दी, मुख्बत की कसम 1986 फिलोप रही, उन्होंने साथ काम किया जितेंद्र के, जिन में कर्मा और नफरत की आंधी, उन्होंने शालिमार, कयामत, जान हाती पे, जूटा सच, सीता मगर, प्रोफेसर प्यारेलाल और फंदेबाज में भी कौन मैन या गैंक्स्टर की भूमी का निभाई, उन्होंने 1987 में पुनीत इस्सर अभिनित फिल्म सूपर मैन में भिख खलना इक अलख शेली है, धरमेंदर का सबसे लंबा सहयोब, निर्देशक अरजुन हिंगोरानी के साथ था, दिल भी तेरा हम भी तेरे, एक अभिनेता के दो में धरमेंदर की पहली फिल्म थी, और मुखके नायक के दो में, धरमेंदर के साथ अरजुन का पहला निर्देशन अरजुन हिंगो राणी निर्माता और निर्देशक थे और सल्तनत और करिश्मा कुद्रत का अरजुन ही रोगानी द्वारा निर्मित थी उन्होंने निर्देशक प्रमौत चक्रवर्थी के साथ नया जमाना ड्रीम गल आजात और जुगनू में काम किया धरमेंद्र जैसे माधी 1972 पिता उतिप पुत्र के रूप में गजब 1982 जुडवा भाईयों में आसंबंदित समान वेक्ति के रूप में जूटा सच्च और चियो शांसे 1997 ट्रिपल भूमी काउं में थे धर्मेंद्र ने पृत्वी राज कपूर और करिना कपूर को छोड़कर कपूर परिवार के सभी सदस्यों के साथ काम किया है उन्होंने समय समय पर कंकंदे ओले विशेश उपस्तिती 1974 दोशेर 1974 दुख भंजन तेरा नाम 1974 तेरी मेरी एक जिन्दरी 1975 पुट जटन दे में अभिने करते हुए अपनी मूल भाषा पंजाबी में फिल्में बनाई 1982 और कुर्बानी जटदी 1990, 1980 और 1990 के दशक के दोरान उन्होंने कई हिंदी फिल्मों में मुख प्रमुक और सहायक दोनों भूमिकाओं में काम करना जारी रखा 1997 में उन्हें फिल्म फेल लाइफ टैम अचीवमेंट अवोर्ड मिला दिलिप कुमार और उनकी पत्नी सायरा बानों से अक्टूबर 2012 में धरमेंदर पुरुसकार स्वीकार करते हुए धरमेंदर भावुक हो गए और उन्होंने टिपड़ी की कि इतनी सारी सफल फिल्मों और लगभग सो लोग पिर ये फिल्मों में काम करने के बावजूद उन्होंने कभी भी सर्व शेष्ट अभीनेता की शीनीर में कोई फिल्म फेर पुरुसकार नहीं जीता इस अफसर पर बोलते हुए तिलिप कुमार ने टिपड़ी की जब भी मुझे सर्व शक्तिमान इश्वर से मिलने का मोका मिलेगा तो मैं उनके सामने अपनी एक मात्र शिकायत रखूंगा तुमने मुझे धर्मेंद की तरहें सुन्दर क्यों नहीं बनाया उन्होंने फिल्म निर्मान के साथ प्रियोक किया वे फिल्मों में अपने बेटे के दोनों का शुभारम सनी देवल में बेताप 1983 और बोबी देवल के साथ परजात 1990 के रूप में अच जैसे फिल्मों के प्रस्तुत करता थे अपने एक साथ शाथकार में अभिनेत्री प्रिती जंटा को ये कहते हुए उद्दत किया था कि धर्मेंद्र उनके पसंदीदा अभिनेता है प्रिती जंटा ने उन्हें हर पल 2008 में अपने पिता की भूमी का निभाने की सिफारिश क थी दो हजार तीन से अभिने से चार साल के अंतराल के बाद वे 2007 में लाइफ इनम मैटरो और अपने में एक चरित्र अभिनेता के रूप में फिल्मों से फिर से दिखाई दिये दोनों फिल्में समिक्षकों और वेवसाइक रूप से सफल रही बाद में वे पहली बार अप अपने बेटों के साथ यमला पगला दिवाना में फिर से अभिने किया जो 14 जनवरी 2011 को रिलीज हुई थी एक सीक्वल यमला पगला दिवाना 2 रिलीज हुई थी वे अपनी बेटी इशादेवल के साथ 2011 में अपनी पत्नी के निर्देशन में बनी फिल्म टैल मियो खुदा में दिखाई दिये उन्होंने पंजाबी में धोरी भूमी का निभाई फिल्म डबल डिट ट्रबल 2011 में धर्मेंद्र ने लोग करिये रियलिटी शो इंडियास गोड टेलेंट की तीसरी शंकला के पुरुष जज़ के रूप में साजित खान की जगा ली 29 जुलाई 2011 अंडियास गोड टेलेंट ने नए जज़ के रूप में धर्मेंद्र के साथ कलर्स पर परसारिद किया और पिछले दो सीजन की शुरुवाती रेटिंग को पार कर गया 1983 में धर्मेंद्री ने एक प्रोडक्शन कंपनी की इस्थापना की जिसे फिजेता फिलिम्स के नाम से जाना जाता है 1983 में रिलिज हुई अपनी पहली फिलिम में बेताब विजेता फिलिम्स ने मुक्के अभीनेटा के रूप में सनी देवल को लौنच किया ये फिल्म साल की दूसरी सबसे ज़ादा कमाई करने वाली फिल्म बनी 1990 में उन्होंने action फिल्म खायल का निर्मान किया जिसमें सनी ने अभी ने किया फिल्म ने सर्फशेष्ट फिल्म पुरुसकार सहीत साथ फिल्म फेर पुरुसकार जीते इसने संपूर्ण मरोंजन प्रदान करने वाली सर्फ सेश्ट लोग पर ये फिलिम का राश्टे फिलिम पुरुसकार जीता धरमेंद्र ने 1995 में बरसात में अपने छोटे बेटे बोबी के करियर की शुरुआत की धरमेंद्र भारती जनता पार्टी की ओर सी 2004 सी 2009 तक राजिस्टान में बीका नेर का प्रतिने दित करने वाले भारती संसत लोग सभा के सदस्य के रूप में कार रे किया 2004 में अपने चुनाव अभ्यान के दोरान उन्होंने एक आकरमक टिपड़ी की कि उन्हें लोगतंत्र के लिए आविश्चक बुनियादी सिष्टाचार सीखने के लिए तानशा सदा के लिए चुना जाना चाहिए जिसके लिए उनकी कड़ी अलोचना की गई थी जब सदन का सत्र चल रहा था तब वे शायदी कभी संसद में उपस्तित होते थे फिल्मों की शूटिंग या अपने फार्म हाउस में कि शिकार्रे करने में समय बिताना पसंद करते थे धरमेंद्र की पहली शादी कम उम्र में परकाश कोर से हुई थी इस शादी से उनके दो बेटे थे सनी और बोबी दोनों सफल अभिनेता और दो बेटिया विजेता और अजीता उनके भतीजे अभी देवल भी एक अभिनेता हैं बंबई और फिल्मी कारोबार में आने के बाद धरमेंद्र ने हेमा मालनी से शादी करने के लिए और अपनी पहली बीवी को तलाक ना देने के लिए इसलाम धरम ग्रहन किया और उन से शादी की उन्होंने हेमा मालनी के साथ कई फिल्मों में एक साथ काम किया जिसमें शोले भी है इस दम पर तीकी दो बेटिया हैं इशा देवल और अहाना देवल 2019 में धर्मेंद्र के पोते और सनी देवल के बेटे करंड देवल ने पलपल दिल के पास से अपना पॉलिवुड इंडिस्ट्री में टैब यू किया सत्तर के दशक के मध्ये में धर्मेंद्र को दुनिया के सबसे सुन्दर पुरुषों में से एक चुना गया था उन्हें वर्ल आइरन मैं अवोर्ड मिल चुका है कलाकार पुरुषकारों में उन्हें भारती सिनेमा में योगदान के लिए एक विशेष पुरुषकार मिला वे भारती मनुरंजन उद्योग में उनके उत्कृष्ट योगदान के माननेता में फेडरेशन ओफ इंडिया चैमबर ओफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री द्वारा लीविंग लीजेंड अवोर्ड के प्राप करता है 2003 में उन्हें सेंस्वी व्यूचर्स चोईस मूवी अवोर्ड में लाइफ टैम अचीवमेंट अवोर्ड मिला 2004 में भारती सिनेमा में सर्फशिट योगदान के लिए सम्मानित किया गया 2005 में उन्हें लाइफ टैम अचीवमेंट के लिए जी सिने अवोर्ड मिला 2007 में उन्हें पूर्ण इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में लाइफटाइम अचीवमेंट अवोर्ड से सम्मानित किया गया था 2007 में उन्हें आईफा लाइफटाइम अचीवमेंट अवोर्ड मिला 2007 में भार्दी राष्ट के लिए मानविये सेवाओं के लिए एक पुरूसकार मिला 2007 में उन्हें डी बी आर इंटर्टेर्मेंट द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट अवोर्ट से सम्मानित किया गया 2007 में पंजाबी अख्बार कौमी एकता में उन्हें भार्दी सिनेमा में उनके लिए सम्मानित किया गया 2008 में मैक्स स्टारडस्ट अवोर्ड में उन्हें अभी नेता पार उतकरिष्टा नामित किया गया था 2008 में उन्हें दसफे मुंबई Academy of the Moving Image इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में Lifetime Achievement Award मिला 2009 में उन्हें नासिक इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में Lifetime Achievement Award मिला 2010 में उन्हें Big Star Entertainment Awards में उनकी अद्रशत की उतकेश्टा के लिए Big Star Entertainer के रूप में समानित किया गया था 2011 में उन्हें अपसरा Film and Television Producers Guild Award में Lifetime Achievement Award मिला 2011 में उन्हें फिल्म उद्धोग में 50 साल पूरे करने के लिए सलाम महराश्ट पुरुसकार मिला 2011 में उन्हें भारती Television Academy पुरुसकारों में The ITA Scroll of Owner से समानित किया गया था 2019 में उन्हेंजर Zack 2019 में उन्हें उन्हें पुरुसकार में Nasar 2020 मेंjoy-जन्हें पूरुसकार 2019 में ऌन्हें उन्हें पुरुसकार 2021 मुपोग पूगल 2021 में जन्हें ड्हें ऎ perseंशंडर्क